हेलो फ्रेंड्स वन्स अगें विल्कम बेक टू माई चैनल मैं अमन और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अमन टैरेस्ट गार्डन फ्रेंड्स आजकल गार्डनिंग एक ट्रेंड सा बन चुका हैं और खास करके टैरेस्ट गार्डनिंग हर कोई gardener friends अपने terrace पर छोटे छोटे गमलों में gardening करते हैं और धेर सारे plants लगा करके अपने घर के वातावरान को अच्छा रखने के साथ साथ में अपनी gardening को भी enjoy करते हैं लेकिन friends कभी कि आपने सोचा हैं कि हमसे जाने अंजाने में कहीं ऐसी गलतिया हो जाती हैं जिनका उल्टा असर हमारे plants पर पढ़ता हैं और एक समय ऐसा आता हैं कि हमारे अच्छे plants का खराब हो जाते हैं तो friends शुरुआती के दिनों में जब मुझे गलतिया होई थी और मेरे भहुत ही खुपसरा से plant थे जो कि मुझे बहुत जादा पसंद थे वो मेरे garden से खतम हो चुके थे तो friends उनी गलतियों से सबक लेकर के आज की वीडियो में उन friends के लिए बनाने वाला हूँ जो कि gardening की शुरुआत करना चाते हैं या फिर कर भी रहे हैं तो वो ऐसे गलतियों को repeat ना करें जिसे कि उनके plants खराब होने की संभावना काफी ज़्यादा बढ़ जाती है तो friends सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो को लाइक कर दीजिए और बैल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजगा ताकि plants से रिलेटर जब में जब भी कोई वीडियो बनाओ तो उसका notification आपको सबसे पहले मिल सके तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो friends सबसे पहली और सबस का selection यानि कि कही मतलब कही सारे दोस्त ऐसे होते हैं जो कि गलत पॉर्ट का selection कर लेते हैं जिससे कि कुछी समय में उनके plants बेकार होकर के उनके वीडियो से खतम हो जाते हैं तो friends सबसे पहले आपको इस गलती को सुधार ना होगा आपको अपने प्लान की हाइड देखनी होग हैं या फिर इसे बड़े container का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे कि यह oil के container पीछे रखे होगे हैं तो सबसे पहले आपको यह देखना होगा कि आपके plant की जड़े कितनी गहराई तक जाती हैं यानि कि जो seasonal plant होते हैं जिसकि पर्सलेन पोर्चुला का मॉस रोज और winter के plant जैसे क denthous वगेरा तो इनकी जड़े ज़्यादा गहराई में नहीं जाती हैं तो इनकी लिए आपको बिल्कुल shallow pot का इस्तेमाल करना है जैसे कि मैंने सामने कर रखा हैं आप देख सकते हैं यह बिल्कुल चोड़े हैं इनकी ज़्यादा गहराई में जड़े नहीं जाती हैं जैसे तो मैंने न साथ इंच के कंटेनर में ग्रो कर लिया था तो यह सबसे बड़ी गलती में ने कर दी थी और अब देख सकते हैं यह मेरी गलती की वज़े से इसका हरदाना मुझे भुकतना पड़ा हैं और मेरे पांचोई प्लांट गलकर के खराब हो चुके हैं देख सकते हैं यह देंथस के प्लांट हैं अला कि कई सारे फ्रेंट्स बोलते हैं कि देंथस एक पर्मानें फ्लावरिंग प्लांट होता हैं और सालो सार आपके गार्डन में बना रहेगा लेकिन यह देखे फ्रेंट्स यह मेरे सारे ही प्लांट से खराब हो चुके हैं और सिर्फ मेरी ए कंटेनर में shift कर सकते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर Vegeta ही होगया इन सबीं मैंने बड़े-बड़े कंटेनर में ही लोको सादी का और तो वो चायन चाहले इसे होते हैं कि हमारा प्रश्रान प्लान थम पल सूख में पर्स अपनी पर्स्ट में पानी पर्स को मैंस पर्स्वाइब में प्लांट में पानी की मातरा को भी ज्यादा नहीं करना है बिल्कुल मेंटेन करके उसको पानी देना है यदि आप ज्यादा पानी दोगे तो आपके प्लांट की जड़े गलकर की खराब हो जाएंगी प्लांट की पत्यां पीली होकर के ज़ड़ने लगेंगी और एक समय ऐसा आएगा कि आपका पूरा ही प्लांट आपके गाडन से खतम हो जाएगा और आप फिर दोबारा से उस प्लांट को लगने के लिए लग जाओगे तो friends आपको ऐसा नहीं करना है जब भी आप किसी प्लांट में पानी दे रहे हो तो पहले उसकी मिट्टी को चेक कर लीजिए उसकी मिट्टी उपर से दो इंची इदी सूखी हो तब ही उस प्लांट को पानी दीजिएगा अदरवाइस नहीं दीजिएगा तो friends कई सारे friends ऐसे होते हैं कि सबसे common जो प्लांट होता है हमारा तुल्सी का प्लांट होता है यानि कि तुल्सी जी का प्लांट जो होता है सभी के घर में होता है और कई सारे लोग ऐसे पूजा के परपस से भी उसको लोटे भर भर के पानी चलाते हैं तो आपको एक सा बिल्कुल भी नहीं करना है अगर आप उसमें पानी देते रहोगे तो एक समय ऐसा आएगा कि आपका पूरा तुलसी का प्लांट ही बेकार हो जाएगा तो आपको उसमें बार-बार पानी नहीं देना है पहले इस प्लांट की मिट्टी को चेक कर लिजे अच्छे से ड्राय हो जाए उसके बाद आप उसमें पानी दीजेगा तो दूसरी जो सबसे बड़ी गलती होती है वो होती है पानी की और वर्टिंग होने के वज़से भी कई सारे प्लांट्स खराब हो जाते हैं तो आप जब भी पानी दें प्लांट की मिट्टी को चेक करके दें और प्लांट को रिक्वार्मेंट है या नहीं यह बिल्कुल चेक करके दीजेगा जैसे कि आपके प्लांट्स हमेशा आपके गाडन में बने ही रहेंगे उसके बाद तीसरी जो सबसे बड़ी गलती होती है जिससे कि कई बार हमारे प्लांट्स खराब हो जाते हैं और प्लांट हमारा पुरा बेकार हो जाता है तो वो तीसरी जो गलती होती है वो कई सारे फ्रेंट्स बहुत ज़्यादा करते हैं वो करते हैं कि गुड़ाई ना करना क्योंकि प्लांट जो होता है यह जो आप सामने प्लांट देख रहे हैं इन प्लांट की जो air population है उनको भी हमको थोड़ थोड़ा दिनों में release करना होता है यनिकि हम पानी डालते रहते हैं जिसे कि हमारे प्लांट की मिट्टी इस तरीके से उपर जम जाती हैं ये जो आप सामने देख सकते हैं ये भी इसकी मिट्टी जमी हुई है तो आपको इसको थोली सी गुड़ाई करना है जिसे कि इस प्लांट में air population बना रहें कोई भी चीज ले लीजे आप और इस तरीके से प्लांट की हलके हलके से गुड़ाई करते रहें ये इस तरीके से तैकि ये जो मिट्टी है ये उपर नीचे होकर कि प्लांट का air population चालू कर दें जिसे कि पोदे की जड़े अच्छे से सांस ले चके और आपका पोदा भी बहुत ये अच्छा और healthy बना रहें ये जिदि आ आप इस तरीके से गुड़ाई करेंगे तो जो प्लांट का air circulation है वो उसे सुचालू रूप से चालू रहेगा और आपका प्लांट healthy, bushy और चमकदार बना रहेगा इसलिए आप अपने हर एक प्लांट की 15 दिन के अंदर ये फिर 7 दिन के अंदर अपना एक schedule बना ले इस तर प्लांट हमारे काफी ज्यादा healthy और चूस्त बने रहें जैसे कि भविश्य में उनके खराब होने की संभाव ना है बिल्कुल भी ना रहें और धेर सारे flowers वो अपने गार्डन में प्रोड्यूस करते रहें और साले साल वो अपने गार्डन में बने ही रहें तो इस तरीके स आप तीसरी समस्या जो है वह सबसे पहले रहती है गुड़ाई की समस्या तो आप इस समस्या से समाधान पाने के लिए और अपनी ब्लान को हमीशे अपने गार्डन में एड करने के लिए नियमित समय से गुड़ाई करते रहें यानि कि एक schedule बना ले कि आपको साथ दिन में कोई भी कीड़ा वगेरा कुछ भी आपके प्लांट में लगता है तो आप भर भर के नीमोयल का इस्प्रेक कर देते हूं मैं नीमोयल को गलत नहीं बता रहा हूं लेकिन उसका भी एक लिमिट मातरा में यूज होता है जो मतलब की अंजान होते हैं जो उसने पहले कभी यू काफी अच्छी रहेंगी लेकिन कहीं साइसे होते हैं कि उसका ओवर यूज कर लेते हैं जिसे की प्लांट उनके कुछी समय में खराब हो जाते हैं तो आप नीमोयल का इस्प्रे जब भी कर रहे हैं प्लांट में तो बिल्कुल सोच समझ करके करें जब भी आप उसको तो कई बार उनका उल्टा असर हो जाता है प्लांट हमारे कHz कराब हो जाते हैं तो मैं तो किसी मोयल का कीडा मोकरा कुछ भी आथी प्लांट की ठीकनेस भी आती है, प्लांट की पतियां भी चमकदार बनती है और प्लांट हमारा हल्दी और बुशी बना रहता है सालो साल तो इस तरीके से लिक्विड एंजाइम का भी आप अपने गार्डन में यूज़ कर सकते हैं ना कि बाजार से केमिकल फर्टिलाइजर लाके अपने प्लांट को खतम करना उसके बाद फ्रेंट्स सभी लोग यानि कि आदे से ज़्यादा लोग सबसे बड़ी समस्या जो अपने प्लांट में कर देते हैं वो होती है खाद की यहने की सबसे बड़ी समस्या जो होती है वो सब के खाद के साथ में ही होती है करी सारे फेंड्स ऐसे होते हैं जो कि नए नए गार्डनिंग की शुरुआत करते हैं या फिर जोनर नया नया स्टार्ट किया है अपने गार्डनिंग को करना तो वो कहीं साथ में उसकी मात्रा भीतायनें ज devices कि अधों गंले की दालें नहीं बस उन कोश्राइब बैडए रिए और कई सबसे पांच वी सबसे बड़ी समस्या जो होती है खाद की समस्या तो मैं आपके साथ मैं explain करूंगा कि मैं अपने गाडन में कौन सा खाद यूज करता हूं जिससे कि मेरे प्लांट की ग्रोथ इतनी अच्छी बनी होती है और प्लांट मेरे कभी खराब नहीं होते हैं तो आप जब भी अपने में बज अपके प्लांट के उपर उल्टा ही असर करेगा लेकिन यह जो गोबर की खाद होती है यह आपके प्लांट के उपर कोई साइड इफेक्ट नहीं करेंगी उल्टा आपके प्लांट की ग्रोथ को और ज़्यादा बढ़ाती रहेंगी इसका आप चाहे तो लिक्विड फर्टिलाइजर दे सकते हैं और आप चाहे तो इसको सॉलिट फर्टिलाइजर की रूप में भी दे सकते हैं आप मेरे प्लांट की चमक देख सकते हैं कितनी ज्यादा बुशी और कितने ज्यादा अच्छे मेरे प्लांट बने हुए और कितने ज्यादा शाइनी इसकी लिवस बनी हुई है ग्रिंडोई कितनी ज़ादा है मेरे गार्डन में तो यह सब इसी खार का Second का कमाल है क्योंकि मैं इस लिकविड वर्टिलाइजर भी देता हूं समय समय पर और इसको तर इसको सेसाथ ती रूप में मत दीजेगा आप इसको लीकविड की आपको बिल्कुल भी नहीं करनी ये जिसे कि आपके प्लांट हमेश्la बने रहें अच्छे से आपके गारण में और खिल खिलाखके हसते रहें कुछ गल्तिया मुझसे भी हो गई थी हाला कि में भे इंसान हूँ इन गल्तिया कि गलतियां वह अपने गाड़न में ना करें और अपने प्लान को अच्छा और बूशी चमकदार और गहरा घंदा बना सकें और फ्लावर्स अपने गाड़न में बनाए रखें